हाँ तो दोस्तों देखें इस वीडियो में आपको जो है ना पठार से सम्मंदित सारे टॉपिक किलियर होंगे पठार किसे काते हैं आप नाम सुने होंगे दक्कन का पठार तिबत का पठार पामीर का पठार यह भाई यह पठार किया है तो यह पठार से जितने भी रिल्टे चलिए शुरू करते हैं देखिए अच्छा से यह जो मैप देख रहे हैं आप यह भारत का इसको बोलते हैं थीमेटिकल मैप आप इंडिया ठीक जैनी कि भारत का थीमेटिक मानचित्र मानचित्र कितने परकार के होते हैं आप जानते हैं बहुतिक मानचित्र होता राजनितिक कच Lights लिए फोड़ा है थ्वड़ा इचखार आऊंगा तो देखेंड नेसे बहुत सारे थोदेल खंड पठर उसके बाद बंदेल खंड शोटा नाखपुर का ठिक घृण्य का पठार और सिलांग का पठार यह सभी पठार रहें पठारी चेत्र हैं क्या है पठारी चेत्र पले परिवासा जानते हैं डिपनेशन ठीक तो पठारी चेत्र इंगलिस में प्लाटो बोलते हैं पठारी चेत्र पठार क्या है तो पठारी उस जगह को करते हैं पठार उस एरिय होता है वो क्या होता एक मेज जो आप मेज में पढ़ते हैं ना चौंकी सोते हैं सोते हैं उस चौंकी के भाती आपका जो है यहां समतल होता है इसे हम बोलते हैं पठार और जो इसकी उचाई होती है ना यह अधिकतर जो उचाई होती है 600 मिटर के अंदर में होती है ठीक तो य ये भारत का जो ये पठारी छेत्र देख रहे हैं ये दक्कन का पठार ये भारत का सबसे उंचा पठार है और भारत का सबसे बड़ा पठार भी है ठीक ये देखिए ये हो गया भारत का पूर्व चली पूर पस्चिम आपको बता देख पहले ये भारत का पूर्व हो गया ये हो गया भारत का पतस्चिम यह हो गया भारत का उत्तर यह हो गया भारत का लन तो भारत के पकालेग। की लगतान halo है यह न को च्रफल पर बता दूंद दक्कन के पठार का छेत्रफल यह कितने राजियों में फैला है तो दक्कन का पठार टोटल आठ राजियों में फैला है कौन-कौन से राज आपको नाम भी मालूम होने चाहिए तो चलिए बता दूं महाराष्ट्र एक नंबर पर आएगा महाराष्ट्र दो नंबर पर आएग तमिनाडू तेलंगाना और आंद्रपर्देश उसके बाद ओडिसा भी आ जाता है ठीक ओडिसा इन सभी आठ राइज आते हैं किसमें यह दक्कन के पठार में तो यह आ गए हमारे दक्कन के पठार में कितने राइज आठ और अब बात करते हैं दक्कन का पठार यह तीन भागों में बाटा गया है जैसे उप पठार बोलते हैं ठीक उप पठारी चेत्र दक्कन को तीन उप पठारी चेत्रों में बाटा गया है कौन-कौन आईए आपको किलियरली सामने से दिखाते हैं यह देखे यहां पर आपको दिख रहे होंगे किलियरली यह जो तीनों भा पहला भाग बाटा गया है इसे हम बोलते हैं महाराश्टर का पठार इसको तीन भागों में बाटा गया है दक्कन के पठार को तीन भागों में पहला भाग का क्या नाम है महाराश्टर का पठार दूसरे भाग को हम बोलते हैं आंद्र प्रदेश का पठार या तेलंगाना का जो भी आप नाम पुकारें दोनों नाम पुकार सकते हैं और ये जो तीसरा पठार है इसको हम बोलते हैं करनाटक का पठार या मैसूर का पठार क्यूंकि करनाटक का पूरा नाम मैसूर था पाले ठेक ना ये चीज़ हो गए अब देखें यहाँ पे आपको दिखा दूँ एक दम्हासान से याद हो जाएगा यह आठ यह चार राज्यों में एक दम्हासान से याद हो जाएगा ये आठ ये चार राज्यों में ठीक सबसे ज़्यादा इसका भाग जो है ये किसका भाग है जारखंड का सबसे ज़्यादा चोटा नाकपूर ठीक चोटा नाकपूर का पठार दो पठार हो गए अब देखिए हमाई important पठारों को बारे में बता देता हूं बुंदिल खंड का पठार यह जो बुंदिल खंड का पठार है ना यह मुख्य रूप से जो है आपका यूपी में आता है एमपी में आता है और चतिस गड़ में आता है तीन राज्यों में फहला है ठीक उसके बाद हम बात कर लेते हैं मालवा का पठार मुख्य रूप से यह हम एमपी में ही आता है ठीक मैद परदेश में मालवा का पठार उसके बाद बुंदेल खंड का पठार तो बुंदेल खंड का पठार दो राज् वुडिशा और 36 गर्ष दोड राज्यों में यहां दन्ड का रहनिका पठार है और एक पठार यहां पर सीलांग का पठार यहां सीलांग मिजोरं में आता है तो इन सभी को पठार यह छेत्र कहा जाता है जो कि अपने आस पास का जो एरिया होता है उससे थोड़ा उचा होता है और उसका उपरी भाग सिर्स बाग होता है इस पर्कार का परवत होता है और पठार का बाग कैसा होता है यह संतल हो जाता है तब उसे हम पठार बोलने लगते हैं और इसकी अधिक्तम उचाही मतलब जेनरल पठार की अधिक्तम उचाही होती है कितनी होती है तो इसकी उचाई रखी गई है 600 मिटर, 600 मिटर से छोटा ही होता है अकसर पठार, किसी किसी इस तितनी मिहा बड़ा हो जाता है, अब देखिए यहाँ पे मैं कुछ बाते बताने जा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, भारत का सबसे बड़ा पठार है दक्कन का प ठीक, तिबद का पठार, बिस्व के छत किस पठार को कहा जाता है, तो पामीर के पठार को कहा जाता है, पामीर के पठार को जो है बिस्व के छत कहा जाता है, ठीक, और इसे प्याज वाला पठार भी कहा जाता है, पामीर का पठार चीन में है, तो यह पामीर का पठार को प पामिर का पठर था ना उसमें क्या प्याज भी उगता था जंगली प्याज इसलिए इसे प्याज वाला परवत या प्याज वाला पठार भी कहा जाता था तो यह चीज हो गई हमारे पठार छेत्र के बारे में पठारी छेत्र का क्या फाइदा है अब जान लेते हैं तो पठारी छेत्र का फाइदा यह है कि पठारी छेत्र जितने भी होते हैं इन सबी को यह जो हता है धर्ती से उचा उठा होता है इसमें यानि कि इसी में बहरा होता है यसे कोईला बहरा हो गया तो जितनें फी कथारेश रहुती है उंस पर प्षुभी में हमें सबी पठारों में जितने भी पठारी छेतर होते ना उन विए चिपा होता है खनीज समपता आपको मालूम होगा 36 कोईले की खान है टिक ना MP में कितने कोईले की खान है यहाँ पी आता है मालवा का पठार इसमें राजस्तान वगराव का भी एरियत थोड़ा कबर होता है तो इसमें भी आता है तामभाई की खाने खेतली में तो जितने भी ये पठारी शेत्रों होते हैं उनमें क्या होते हैं? खनीज पठारी शेत्रों में क्या पाया जाता है? खनीज पाया जाता है तो ये हो गए हमारे पठार छ्षेधर इनसे फायदा किया है यह भी जान लिए और पठार किसे गाते हैं ये भी जान लिए भारत का सब या 65,000 किलोमेटर है 65,000 किलोमेटर है ठीक और च्छोटा नाकपुर के पठार के उंचाई कितनी है तो 1365 मीटर पठार के उंचाई है ठीक इसका चेत्रफल पांच लाख है और इसका चेत्रफल 65,000 है ठीक तो यह दोनों अंतर है डिप्रेंट है और बाकी सभी चोटे-चोटे पठार हैं तो आज हम लोग जान लिए कि पठार क्या है इसके क्या उपयोग है और क्या फायदे हैं पठार किसे काते हैं इसके पठार है दुनिया के च्छत किसे काते हैं यह सभी चीज़े जान ले ठीक और अब भी कोई दिक्कत हो आपके मन में पठार से ले करके तो पिलिज हमें कमेंट कीजिएगा हम आपको उत्तर उसका जवाब जरूर देंगे हां यह मालवा का पठार कहां पे है न यह थोड़ा मेरा संचे है क्योंकि यह राजस्तान का भी हिला का कवर करता होगा जहां तक मेरा खयाल है, और MP का भी ठिक ना Jaan पे मैंफे घलत बोल नहीं, राजस्तान और MP का हिला का घबर करता है, हाँपक पका राजस्तान और MP दो ही राज है, मालवा का पठार में, ठिक, तो चलिए मैं ये बताएगा और आप ये भी बताएगा आप में कमेंट में कि आपका राज जो है किस पठार के अंतरगत आता है चलिए देखतें कि ने लोग बता मात क reicht कि फिर मिलेंगे एक नेश्व फ्रीट प्र गया सथ तब तक के लिए